नमस्कार स्टूडेंट्स, आज मैं सबसे पहले आपको समाचार लेखन का अर्थ बताऊंगी। समाचार लेखन का अर्थ क्या है? समाचार लेखन का अर्थ है समाचार किसी भी ऐसी ताज़ा घटना, विचार या समस्या की रिपोर्ट है जिसमें अधिक से अधिक लोगों की रुचि हो और जिसका अधिक से अधिक लोगों पर प्रभाव पड़ रहा हो। समाचार क्या है? ताज़ा घटना है जिसका अधिक से अधिक लोगों पर प्रभाव भी पड़ रहा हो, या फिर कोई ऐसा विचार हो या कोई ऐसी समस्या हो जिसका अधिक से अधिक लोगों पर रुचि भी हो उनकी और प्रभाव भी पड़ रहा हो। इसके बाद हम समाचार के तत्वों पर प्रकाश डालेंगे। समाचार के तत्व कौन कौन से हैं? देखिए, नवीनता, इन सबको मैं विस्तृत रूप से आपको बताती हूँ। नवीनता, निकटता, पहले शॉर्ट रूप में देखेंगे समाचार के तत्व कौन कौन से हैं। प्रभाव क्षेत्र, टकराव, महत्वपूर्ण लोग, उपयोगी जानकारी और अनोखापन, ये सब समाचार के तत्व हैं जो जिनका हम एक एक करके वर्णन करेंगे। और इनमें से हर एक पे जो ये मैंने आपको बताए हैं एक क्वेश्चन बन जाता है जो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, तो आप ध्यान से सुनिएगा, हर प्रश्न को आप ध्यान से सुनेंगे। सबसे पहला जो हमारा है नवीनता। नवीनता को लेकर के चल रहे हैं। इसका प्रश्न ऐसे बन जाता है कि समाचार के लिए नवीनता का क्या महत्व है। आप जैसा कि शब्द से ही जान गए होंगे, नवीनता यानी नयापन। समाचार के लिए न्यू होना जरूरी है। पुरानी चीज़ों को आप बताएंगे तो कोई आपसे जानना पसंद नहीं करेगा और आपका समाचार सक्सेसफुल नहीं रहेगा या आपका जो न्यूज़पेपर है वो फेल हो जाएगा। तो समाचार के लिए सबसे पहले क्या ज़रूरत है? नवीनता। प्रायः हर समाचार पत्र के लिए पिछले चौबीस घंटों में जो भी घटना घटित होती है वही समाचार बनती है। अगर इससे ज़्यादा हो जाए तो वह समाचार बासी कहा जाता है, पुराना कहा जाता है। इस प्रकार हम चौबीस घंटों की अवधि को समाचार की डेडलाइन कह सकते हैं। इसके अतिरिक्त यदि किसी पुरानी घटना के बारे में भी कोई नई जानकारी मिलती है अगर, तो भी वह समाचार कहलाती है। अब आप कई बार देखते होंगे कि ताजमहल के बारे में कुछ नया जानने को मिल गया, तेजो महल है, तो ये सब क्या है? हालांकि ताजमहल बहुत पहले का बना हुआ है, उसके बारे में बहुत खबरें आती रहती हैं, लेकिन यदि उसके रिलेटेड कुछ नया पता चलता है तो भी वह नवीनता मानी जाती है।
जैसे हमारी जीवन शैली में होने वाला परिवर्तन लंबे समय के बाद होता है, तो वो भी जानकारियाँ जो हैं वो नए तरीके से उन्हें बताते हैं, वो भी सब समाचार बनती चली जाती हैं। दूसरा प्रश्न आ जाता है निकटता का। समाचार के लिए निकटता का क्या महत्व है? समाचार के लिए आवश्यक है कि वह अपने पाठकों के जीवन के निकट हो। कोई समाचार उसके पाठकों के स्थान से रिलेटेड हो, गली मोहल्ले, संस्थान से, परिवार, जाति, धर्म, व्यवसाय, इन सब से जुड़ा हुआ होगा तो उसे पढ़ना पसंद करेगा पाठक। निकटता का यही मतलब है, यानी जिससे रिलेटेड समाचार होगा वो उसे सबसे पहले जानना चाहेगा। दिल्ली के लोगों की जितनी रुचि दिल्ली में होगी उतनी अन्य नगर में नहीं हो सकती। आप जहाँ रहते हैं आपको वहाँ के बारे में जानने की इच्छा सबसे ज़्यादा होती है, तो निकटता का समाचार में यही महत्व है। तीसरी चीज़ आती है प्रभाव क्षेत्र। प्रभाव क्षेत्र क्या है? प्रभाव क्षेत्र, देखिए क्वेश्चन आ जाता है कि समाचार के लिए प्रभाव क्षेत्र की क्या भूमिका होती है। लिखेंगे कैसे? समाचार बनने के लिए आवश्यक है कि वह समाज के बड़े वर्ग को प्रभावित करे। केवल सौ पचास लोगों को प्रभावित करने वाले समाचार में किसी की कोई रुचि नहीं होती है, ना ही समाचार पत्र ऐसे समाचारों को छापते हैं। पूरे समाज को प्रभावित करने वाले समाचारों को हमेशा मुख्य पृष्ठ पर स्थान दिया जाता है। तो ये भूमिका हो गई इस प्रभाव क्षेत्र की समाचार के क्षेत्र में। अगला प्रश्न है, समाचार के लिए जन रुचि का क्या महत्व है? जन रुचि किसे कहते हैं? कि लोगों की रुचि किस में है? किसी की खेल में है, किसी की फिल्म में है, किसी की राजनीति में है, किसी की और कुछ नहीं तो अपराध जानने में है, हिंसा जानने में है। ये जन रुचि होती है जिसका समाचार के क्षेत्र में बहुत महत्व होता है। हर समाचार पत्र का अपना एक विशेष पाठक वर्ग होता है, यानी कि उसको कौन कौन पढ़ेगा तो उसी के अनुसार वो अपने समाचारों का चयन करते हैं। अगर महिला वर्ग ज़्यादा है तो महिलाओं से संबंधित विचार, या बच्चे हैं तो बच्चों के कोने या कार्टून वगैरह, तो उसी तरह से अलग अलग जनरुचि का समाचारों पर प्रभाव पड़ता है। फिर एक प्रश्न आ जाता है, समाचार लेखन में टकराव या संघर्ष की क्या भूमिका है? लोगों की रुचि युद्ध में, संघर्ष में, चुनावी हार जीत में, खेल के हार जीत में होती है। इसलिए युद्ध, चुनाव परिणाम, परीक्षा परिणाम आदि लोगों को बहुत ध्यान से ध्यान रहता है कि किस प्रकार से हम इनके बारे में जानें, तो इनको लोग ज़्यादा ध्यान से पढ़ते हैं। ये भी एक समाचार का तत्व है।
प्रश्न है, समाचार लेखन में महत्वपूर्ण लोगों की भूमिका क्या होती है? लोग अपने समय के महत्वपूर्ण और जाने माने लोगों के बारे में जानने की इच्छा रखते हैं, जैसे कोई बड़ा नेता है या अभिनेता है, खिलाड़ी है, यदि उसको जुकाम भी हो जाए तो उसके बारे में समाचार पढ़ना उनको अच्छा लगता है। ऐश्वर्या और अभिषेक की शादी कई दिनों तक भारत में समाचार के लिए एक मुद्दा बनी रही थी, तो यह भी समाचार का एक तत्व है। उसके बाद आता है समाचारों के लिए उपयोगी जानकारी। कैसे उपयोगी है? लोगों की रुचि बिजली के आने जाने में, कुछ मौसम है, स्कूल का खुलना बंद होना, ऐसी उपयोगी जानकारियाँ, सेहत से संबंधित उपयोगी जानकारी, उनमें भी रुचि रहती है, तो ये भी समाचार का एक तत्व है। अगला आता है अनोखापन। अनोखापन देखिए क्या है, समाचारों के लिए अनोखापन कितना महत्व रखता है। ये चीज़ आपको आजकल ज़्यादा देखने को मिल रही होगी। आप बार बार सुनते हैं कहीं किसी भगवान की मूर्ति ने दूध पी लिया या कहीं भूत प्रेत का होना, इस तरह के अनोखे और अद्भुत समाचार जो हैं लोगों की रुचि में आते हैं। तो अनोखे समाचारों में कुछ लोग गहरी रुचि रखते हैं, इसके कारण ये भी एक समाचार का महत्वपूर्ण तत्व है। पाठक वर्ग, पाठक वर्ग आता है नेक्स्ट। पाठक वर्ग समाचार पत्र को किस प्रकार से प्रभावित करता है? हर समाचार पत्र का अपना एक विशिष्ट पाठक वर्ग होता है। उस समाचार पत्र में उसी पाठक वर्ग की रुचि के अनुसार ही समाचार लिखे जाते हैं और समाचार पढ़ने वालों में मध्यम वर्ग के लोग अधिक होते हैं, इसलिए समाचार उन्हीं से संबंधित होते हैं। इन सब के बाद आ जाता है कि संपादक मंडल की नीतियाँ, नीतिगत ढांचा। नीतिगत ढांचा देखिए, नीतिगत ढांचा जो है, प्रश्न क्या बनता है? संपादक मंडल की नीतियाँ समाचारों को किस प्रकार से प्रभावित करती हैं। आजकल समाचार पत्र किसी न किसी समाचार संगठन के द्वारा चलाए जाते हैं, उनकी अपनी नीतियाँ होती हैं और जो समाचार उनकी नीतियों के अनुकूल होते हैं उन्हें वो अपने अनुसार करके छापते हैं। शेष समाचारों को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। समाचार प्रश्न है, समाचार लेखन में किन किन की भूमिका मुख्य होती है? समाचार लेखन में समाचार एकत्रित करने वाले संवाददाताओं और उन्हें छपने योग्य बनाने वाले संपादक मंडल की भूमिका मुख्य होती है, यानी एडिटर्स और जो संवाददाता होते हैं वो। प्रश्न है, समाचार माध्यमों में काम करने वाले पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं?
देखिए, पूर्णकालिक पत्रकार होते हैं जो हमेशा जो स्थिर वेतन पर काम करते हैं। अंशकालिक होते हैं जो जिन्हें कुछ समय के लिए रख लिया जाता है काम करने के लिए। फ्रीलांसर होते हैं स्वतंत्र पत्रकार। ये पत्रकार किसी विशेष समाचार पत्र या संगठन के वेतन भोगी नहीं होते, ये भुगतान के आधार पर अलग अलग समाचार पत्रों के लिए काम करते हैं। फ्रीलांसर पूछ लिया जाता है। प्रश्न होता है, पूर्णकालिक पत्रकार कौन होता है? किसी समाचार संगठन के लिए नियमित रूप से काम करने वाला वेतनभोगी पत्रकार पूर्णकालिक पत्रकार कहते हैं इसे। केंद्रीय विश्वविद्यालय के प्रश्न में इस तरह के प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। उसके बाद प्रश्न आता है, समाचार लेखन में छह ककारों का क्या महत्व है? छह ककार कौन से होते हैं? छह ककार हैं। देखिए, क्या, क्या है, कब, कहाँ, कौन, कैसे, क्यों। छह ककार कौन से हैं? क्या, कब, कहाँ, कौन, कैसे, क्यों। किसी भी समाचार में पूर्ण संतुष्टि तभी मिलती है जब इन छह ककारों का उत्तर दिया जाए, यानी कब था, क्या था, कौन था, कैसे था, कहाँ था। इन सब बातों का अच्छे से वर्णन किया जाए तो वह समाचार महत्वपूर्ण बनता है। प्रश्न है, समाचार लेखन के कितने अंग हैं? तीन अंग होते हैं समाचार लेखन के, शीर्षक, मुख, मुखड़ा और निकाय। प्रश्न है, समाचार के मुखड़े में कौन कौन सी सूचनाएं आती हैं? समाचार के मुखड़े में पहले अनुच्छेद या आरंभिक दो तीन पंक्तियों को इसका मुखड़ा कहते हैं या इंट्रो कहते हैं, इंट्रोडक्शन। इसके अंतर्गत सामान्यतः क्या, कब, कहाँ और कौन सी सूचनाएं होती हैं। इनका संबंध तथ्यात्मक जानकारी या सूचना से होता है, विश्लेषण या विवरण करने से नहीं होता है। प्रश्न है, समाचार में कैसे और क्यों का स्थान कहाँ होता है और क्यों होता है? समाचार लेखन में कैसे का स्थान क्या, कब, कहाँ और कौन के पश्चात होता है। समाचार के मुखड़े के बाद जहाँ समाचार का विस्तृत विवरण करते हैं वहाँ कैसे को स्थान दिया जाता है। क्यों अर्थात घटना घटने के कारणों का विश्लेषण कैसे के बाद आता है। इस क्रम विश्लेषण के पीछे मूल कारण यह है कि पाठकों की रुचि सबसे पहले घटना के तथ्यों की जानकारी में होती है, बाद में वह उसके बारे में विस्तृत रूप से जानना चाहता है, अंत में उसके कारणों पर मनन करना चाहता है। ये हो गया आपके समाचार में कैसे और क्यों का स्थान।